Kanya Rashi वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, कल से आप सभी का जीवन बदलने वाला है। आपके माथे पर यह देवी का हाथ है। कल से गांव-गांव में आपका नाम के चर्चे होंगे, क्योंकि कल से आप सभी के जीवन में जो बड़ा चमत्कार होने वाला है, आपका पूरा जीवन बदल जाएगा। आपके पांच सपने सच होने वाले हैं दोस्तों। अब आपका नसीब चमकने का समय आ गया है। अब यह देवी आपको इंसाफ दिलाने वाली है। हर एक दुश्मनों से जो कहते थे कि तुम जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते हो, जो लोग आपकी भावनाओं की कदर नहीं करते थे, जो लोग हमेशा आपको नीचा दिखाते थे, अब उन लोगों की अकल ठिकाने लगने वाली है, क्योंकि कल से आप सभी का भाग्य यह देवी लिखने वाले दोस्तों आपका पूरा जीवन बदल जाएगा आज रात के बारह बजे के बाद से। परंतु आपको यह समय कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा आवश्यक है दोस्तों, इसलिए वीडियो को एकदम ध्यान से अंत तक देखिएगा। वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो जीवन भर प्रस्ताव। जी हां दोस्तों, यह ऐसा शुभ मौका सभी के जीवन में नहीं आते हैं, और जब आपका किस्मत चमकने वाला है तो आपको भी कुछ सावधानियां अवश्य ही रखना चाहिए। दोस्तों, हम हर एक बात आपको विस्तार से बताएंगे, बस आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बन रहिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वह सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आपके और आपके परिवार के ऊपर प्राप्त होगा। आपके शरीर इस शक्ति के वास होने जा रहा है आज रात बारह बजकर एक मिनट पर, और इस समय से इसलिए सावधान हो जाएं क्योंकि अब जो होगा उसे देखकर आपके शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, अब अपने कदमों को आप अपनी मर्जी से नहीं बढ़ाने वाले हैं। जी हां, अब आपकी मर्जी एक भी नहीं चलने वाली है। प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, अब जो होगा यह इस शक्ति के मर्जी से ही होने वाला है। आज का दिन आपके लिए बहुत खतरनाक खलनायक। संगीत ने जो बोला है, जो सोचा है, उसी तरीके से आपने अपने जीवन में आगे बढ़े हैं, वही काम आपने किया है। लेकिन प्यारे दोस्तों, उनमें आपको अब तक सफलता नहीं मिली, वह खुशियां नहीं मिली जिसके आप असली हकदार थे। आपके जीवन में बहुत ज्यादा दुख ही रह गया है। प्यारे दोस्तों, आपको छोटी छोटी चीजों के लिए बहुत ही ज्यादा तड़पना और तरसना पड़ा है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। यह बात आपसे बेहतर और कोई नहीं समझ सकता है।
प्यारे दोस्तों, अब आपका जीवन शक्ति के हाथ में चलने वाला है आज रात 9 बजे से। जी हां प्यारे दोस्तों, अब आपका जीवन कुछ अचानक से ऐसे बनेगा कि आपके घर वाले भी हैरान रह जाएंगे, आप स्वयं ही बदल जाएंगे, जिसे देखकर घर वाले भी आश्चर्य में पड़ जाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। प्यारे दोस्तों, अब आपको बता दें कि आपकी एक भी मजे नहीं चलेगी, क्योंकि अगर इस शक्ति ने आपके जीवन को थामा है, ऐसे में प्यारे दोस्तों आपके जीवन में जो कुछ खास होगा प्यारे दोस्तों आपके साथ या दो बड़ी घटना होंगे जिसे देखकर आप जान जाएंगे कि अब आपका शरीर आपका नहीं रहा, अब इस शक्ति का हो गया है, अब आपकी एक भी मर्जी नहीं चलने वाली है। दो ऐसी चीजें आपके साथ होंगे जिससे देखकर आप समझ जाएंगे कि इस शक्ति का वास आपके शरीर में हो गया है। जी हां प्यारे दोस्तों, और बता दें कि अब आप कुछ बड़ा करने वाले हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। तो वह बड़ा क्या होने वाला है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। जी हां, अब आपको किसी भी बात की कोई चिंता नहीं रह जाएगी। अब तक देखा जाए कुछ ऐसी स्थिति है, कुछ ऐसी बातें हैं जिसके लिए आप काफी परेशान हैं या फिर यूं कहे काफी चिंतित है, खुद को बहुत अकेला महसूस हो सकता है कि आप कर रहे हो। तो ऐसे में दोस्त शक्ति का वास आपके शरीर में आज रात 9 बार 12 से होने वाला है। तो ऐसे में अब आपकी यह सभी मन की चिंताएं हैं वह भी समय आप तो हो जाएंगी, आपसे आपके शत्रु भी अब पूरी तरह से डर जाएंगे, क्योंकि अथवा बहुत ही भोले भाले बनकर रहे हैं। लेकिन जैसे ही शक्ति का वास आपके शरीर में होगा प्यारे दोस्तों, अब आप अपने शत्रुओं को मुंह तोड़ जवाब देने लग जाएंगे और शत्रु भी आपको देखकर हैरान रह जाएंगे, क्योंकि आपका जो व्यवहार काफी ज्यादा अलग हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपके घर वाले भी आपको का देखकर काफी आश्चर्य में पड़ जाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों ने कि वह कौन सी बातें होने वाली है, कौन सी चीज होने वाली है जिसे देखकर आप समझ जाएंगे कि आपका शरीर अब इस व्यक्ति के हाथों में चला गया है। जी हां, आपके शरीर में शक्ति का वास हो गया है। कुछ ऐसी चीजें आपके सामने होंगी प्यारे दोस्तों, सब कुछ बहुत ही विस्तार से जानने वाले हैं और साथ ही यह भी जानेंगे कि आपको इन 24 घंटे के अंदर कौन सी गलती है जो जानबूझकर भी नहीं करनी है या जाने अनजाने में भी नहीं करनी है, नहीं तो प्यारे दोस्तों इसका दुष्परिणाम आपको भुगतना पड़ सकता है। तो प्यारे दोस्तों, ये सभी के बारे में विस्तार से अब आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन दोस्त, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप भी मां अंबे गौरी के बाबा भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं, इस वीडियो को प्यारा से एक लाइक जरूर करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय मां अंबे गौरी जरूर लिखिए। आप 24 घंटे के अंदर कोई बहुत बड़ी सीख सूचना प्राप्त होगी, ऐसे में आज जरूर लिखें। तो प्यारे दोस्तों, आइए अब उन दो संकेतों के बारे में जानते हैं जिसे देखकर आप समझ जाएंगे कि आपका शरीर शक्ति के हाथों में चला गया है, आपका शरीर इस शक्ति के वश में हो गया है। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, यदि आपको आपके सपने में मंदिर नजर आता है या भगवान की छवि नजर आती है तो प्यारे दोस्तों, इसका अर्थ है कि आपका शरीर इस सेक्टर के वश में हो रहा है। अब आप कुछ भी अपने मन मुताबिक नहीं करने वाले हैं। अब जो वो का यह शक्ति की ही कृपा से होने वाला है, भाव का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज रात का नौ के बारह मिनट का समय है, वे आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास हैं। जी हां, आपको यह जो पहला संकेत मिलेगा वह है कि आपके सपने में भगवान या मंदिर नजर आ जाए। इसका मतलब साफ-साफ है कि आपके ऊपर शक्ति का कृपा बना हुआ है और इस शक्ति का वास आपके शरीर में होने वाला है। प्यारे दोस्तों, जिन्होंने आक्रोश जताया है, अब आप उन्हें ही पाएंगे। आपके घर वाले भी देखकर हैरान रह जाएंगे। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपके दिल में दबी हुई हैं, आप अपने घर वालों से या अन्य किसी व्यक्ति से कहना चाहते हैं लेकिन कह नहीं पा रहे हैं। ऐसे में यह बातें भी सामने आने वाली हैं। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे संकेत के बारे में। वह दूसरी चीज के बारे में जिसे देखकर आप समझ सकते हैं कि आपके शरीर में शक्ति का वास हो रहा है। तो प्यारे दोस्तों, दूसरा जो संकेत आपको मिलने वाला है वह है प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, यदि आपके जीवन में चिंताएं बावजूद इसके आपको खुशी का एहसास हो रहा है, यानी कि आपके जीवन में चिंताएं हैं लेकिन आपका ध्यान चिंताओं नहीं है, उस समस्याओं पर नहीं है, खुद को खुश रख रहे हैं, आपको अंदर से भी ताजगी इस यदि महसूस हो रही है दोस्त, इसका मतलब है कि इस शक्ति का वास आपके शरीर में होने जा रहा है। आज रात बारह बजकर बारह मिनट से और शक्ति का वास 24 घंटे के तक रहने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने प्यारे दोस्तों, जो लोग अब आपका जो दुश्मन होंगे या फिर जो आपका हमेशा मजाक उड़ाते हैं, उन्हें मुंह तोड़ जवाब देने वाले हैं। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना प्यारे दोस्तों, अब आप इससे कोई भी बचकर नहीं जा सकता है। तक लोगों की बातें सुनती रही हैं, आप किसी को भला बुरा नहीं बोल पाए हैं, लेकिन अब आप भी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। यानी कि शक्ति का वास जब आपके शरीर में हो जाएगा तो ऐसी स्थिति में टकराव की स्थिति उत्पन्न होगी। जी हां, कुछ ऐसे लोगों से बहुत कुछ कह जाएंगे जो शायद आप कभी सपने विभिन्न नहीं सोचे होंगे। कुछ ऐसा समय आपके जीवन में आया है, लेकिन रोशन से आपको डरने और घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह शक्तियां पर कभी नुकसान नहीं करवा सकती हैं। इनकी कृपा से अब तक आप यहां तक पहुंच पाए हैं। आप अपने जीवन में अकेले रहते हुए भी बहुत कुछ हासिल कर पाए हैं, जिन्हें आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। प्यारे दोस्तों, अब आपके जीवन में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग तरीके से परिणाम मिलने वाले हैं। इन्हीं के इस राशि के जितने भी जातक हैं, जो लोग नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं या गृहस्थ जीवन में जी रहे हैं, उन लोगों को अलग-अलग तरीके से अलग-अलग परिणाम मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, इस समय यदि आप किसी मित्र के साथ मिलकर कोई काम की शुरुआत करना चाहते हैं या कोई काम कर रहे हैं तो आपको थोड़ा अपने मित्र पर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि संभव है कि वे अपने अधिक लाभ के चक्कर में आपके साथ जोड़ा धोखा करवा सकता है। बाकी आप कुछ काम में सफलता अवश्य मिलेगी। यदि आप दोनों चाहेंगे तो प्यारे दोस्तों, जो लोग किसी व्यापार की शुरुआत करने की कोशिश कर रहे हैं तो प्यारे दोस्तों, अब आपको उसमें लोगों का साथ मिलेगा, यानी कि घर परिवार का सहयोग आपको प्राप्त होगा। जो लोग साझेदारी में कोई व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो आप उसके बारे में अच्छे से जानकारी हासिल करें, ताकि बीच में ही आपका वे साथ छोड़कर ना जाए। कोई बाद में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो कि इन बातों का आपको ध्यान रखना होगा। यदि आप परिवार से संबंधित कोई निर्णय लेना जा रहे हैं तो आपका वह निर्णय सही साबित होगा। आपको आगे चलकर इसके लिए प्रशंसा मिलेगी। परिवार के लोग आप पर विश्वास करेंगे और कोई जिम्मेदारी भी आपको दे सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ऐसे समय में आपको बता दें कि आप उनके विश्वास का फायदा बिल्कुल भी ना उठाएं। वहीं पैसों के लेन देन में आपको बहुत सतर्कता रखनी चाहिए, क्योंकि इस दौरान किसी आपको कोई गलत फहमी भी होने की संभावना नजर आ रही है। इसलिए ध्यान रखें, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें बड़े टारगेट पर काम करने का मौका मिल सकता है, जो आपकी आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाएगा। इसलिए आप अपने काम पर पूरा ध्यान रखें, किसी भी टारगेट को पूरा करने में पीछे न हटे। प्यारे दोस्तों, यह समय है, इनमें यदि आप अपनी नौकरी में बदलाव करना चाहते हैं तो प्यारे दोस्तों, आप अचानक ही कोई फैसला ना लें। उस नौकरी के बारे में अच्छे से जानकारी हासिल करें जो आप नई नौकरी करने के लिए सोच रहे हैं। उसी के साथ प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यदि किसी काम में बदलाव आ रहा है तो आपको बता दें, इस काम को तुरंत रोक ही ठीक होगा। जी हां, यदि आपको गिरावट नजर आ रहा है या आपके मन में कोई संदेह है तो आप इन बातों का ध्यान रखें। यात्रा से संबंधित और शव को स्वीकार करें। जी हां, क्योंकि आपको यात्रा में कोई खास जानकारी ही कोई लाभ हो सकता है। आपको नई जगह जाने की वजह से प्रशंसा भी मिलेगी। इस दौरान आपको अपने कामों से जाना जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि आपको लोग देखकर बहुत कुछ सीखने वाले हैं। यह संग्रह है, इनमें मन के विरुद्ध लिए गए निर्णय आपको तनाव में डालेंगे और बाद में आपको पछताना पड़ेगा। इसलिए लोगों की बातों में आकर कोई भी निर्णय ना ले, आप अपने निर्णय पर टिके रहे, बाद में भी आपको इसके लिए लाभ होगा। इस दौरान कुछ लोगों का परिवार के साथ कुछ वाद विवाद होने की संभावना बनती नजर आ रही है, तो ऐसे में आप अपने से बड़ों का पूरा सम्मान करें।
जी हां, आप अपनी बात अवश्य रखें, लेकिन ऊंची आवाज में बिल्कुल भी नहीं सही तरीके से पेश करें तो घर परिवार के लोगों को ही स्वर आप पर क्रोध दिखाने का भी पछतावा होगा। प्यारे दोस्तों, यह समय है इनमें जिस घर परिवार में संपत्ति से जुड़ा विवाद चल रहा है तो वह विवाद किसी तीसरे व्यक्ति के मदद से सुलझ हुआ नजर आने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, यह जो समय है इनमें आप आर्थिक रूप से किसी अन्य व्यक्ति के ऊपर निर्भर ना रहे, क्योंकि वह व्यक्ति आपको समय पर साथ नहीं देगा। इसीलिए जो भी उम्मीदें हैं वे आप खुद से ही लगाकर रखें। कड़ी मेहनत के बाद कोई बड़ा लक्ष्य हासिल हो होने का समय आ गया है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। प्यारे दोस्तों, आपको संयम बनाए रखना है। आप यदि लगता है कि आप कमजोर हैं, जो हर कोई कर सकता वे आप नहीं कर सकते, तो प्यारे दोस्तों आपसे बेहतर कोई नहीं है, या आपको भी समझना होगा जो काम आप कर सकते हैं वे कोई और नहीं कर सकता है। प्यारे दोस्तों, इस समय आप कहीं जिम ज्वाइन भी कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप अपने पास की तरफ ध्यान रखने वाले हैं, या जो समय है इनमें आपको बता दें कि संबंधियों से आपका कोई वैचारिक मतभेद हो सकता है, तो आपको थोड़ा इस पर भी ध्यान रखना है कि आप अनावश्यक का वाद विवाद या ऐसे लोगों से बहस ना करें जो हमेशा लोगों के आगे ही बुरे बने रहते हैं। वहीं प्यारे दोस्तों, आपको किसी खास वजह से भविष्य से जुड़ा कोई निर्णय लेना पड़ सकता है। वहीं आपको बता दें, जो विद्यार्थी किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अब उन्हें अपने पद इच्छा, अपने शिक्षा की तरह पूरा ध्यान रखना है और खुद को साबित करने का समय आ गया है। प्यारे दोस्तों, अचानक किसी व्यक्ति से आपका मुलाकात होगा जो आपके प्रसन्नता का कारण बनेगा। प्रॉपर्टी से संबंधित काम को आगे बढ़ाने में आप कामयाबी हासिल करेंगे। यदि आपका पैसा किसी कारण से कहीं पर अटका हुआ है तो प्यारे दोस्तों, किसी व्यक्ति की मदद से आपका अटका हुआ धन आपको वापस मिलेगा। प्यारे दोस्तों, उस व्यक्ति व्यक्ति की सहारा ना करें, न कि उनकी ही बुराइयां करें। वहीं कुछ पुरानी बातों के बारे में विचार करने से आपको बचना चाहिए। जिनसे आपको दुख हो वह बात आप अपने दिमाग में ना लाएं, नजरअंदाज करें। यह समय है, इसमें आपको वर्तमान से जोड़ना होगा और आपके सामने जो बड़े से बड़े काम हैं, जो आपका रोज रोजी का आधार है, उन पर ध्यान रखें। इस दौरान आपके घर परिवार के किसी सदस्य को लेकर आप चिंतित हो सकते हैं। अपने घर परिवार के सदस्य के ही कारण आपका मन कुछ दुखी भी हो सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। यदि आपके घर परिवार का कोई सदस्य नसीर ने पदार्थ के सेवन का आदि हो चुका है तो उन्हें से जुड़ा कोई आपको बुरा सोचना भी सुनने को मिल सकता है। मन परेशान करने वाली खबर मिल सकती है। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आप ऐसे लोगों के साथ रहे हैं जो हमेशा बड़ी बातें करते हैं, आगे बढ़ने की बातें करते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, जो सकारात्मक सोच रखते हैं, क्योंकि उनके साथ अपना समय बिताकर आप स्वयं को ही सकारात्मक महसूस करेंगे। इसमें ऐसे लोगों यह संगत में रहे हैं। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको बता दें कि आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा, क्योंकि आप आस पड़ोस का कोई व्यक्ति आपसे मीठी मीठी बातें करके अपना काम निकलवा सकता है, तो आपको यह भी समझना होगा। प्यारे दोस्तों, पिछले समय में की गए कुछ गलतियों से आप आपको सबक लेना चाहिए कि उन्हें का अर्थ है कि आपके सामने कुछ ऐसी स्थितियां आएंगी जो आपको पुरानी की गई गलतियों का अब आपके सामने वह वैसा ही परिस्थिति आएगा, तो आपको वहां पर से काम लेना चाहिए। यह प्यारे दोस्तों, या जो समय है, इस समय आपका कुछ अकेलापन आपको महसूस हो सकता है, लेकिन आप अपने मित्रों के साथ बैठकर कुछ समय बिताकर खुद को अच्छा महसूस करेंगे। खुली हवा में वक्त बिताने से आपका मन प्रसन्न होगा, नकारात्मकता से आपको बचना होगा। वहीं प्यारे दोस्तों, आज के यदि मन में कोई तनाव देने वाली बातें हैं तो ऐसे में प्यारे दोस्तों आपको बता दें कि उन बातों को अपने घर परिवार के किसी सदस्य से कह सकते हैं। गुस्सा और अहंकार आपको कोई बना बनाया बात भी बिगाड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, आप कुछ नया सीख, कुछ नई बातों पर ध्यान दें, अपने क्रोध को काबू रखें। वहीं प्यारे दोस्तों, महिलाओं को इस दौरान अपने काम को बोझ नहीं समझना चाहिए। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि कुछ महिलाएं अपने ऊपर जिम्मेदारी को बोझ समझ सकते हैं, जिसके चलते उनका मन दुखी हो सकता है, है या क्रोध आ सकता है, चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। तो ऐसे में आपको थोड़ा बाहर जाना चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, इससे मन आपका कुछ शांत होगा। प्यारे दोस्तों, जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव बने हुए हैं तो स्थिति स्थिर होने वाली है। अब आपके वैवाहिक जीवन में तनाव दूर होगा, प्रेम बढ़ेगा, आप दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिताएंगे। यह समय काफी रोमांटिक आपका होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आप आप अपने घर परिवार की बातों को अन्य व्यक्ति से नाता है। वहीं आप वर्ष की यानी पति पत्नी के बीच हुई बातों को भी घर वालों से भी कहने से बचे तो बेहतर होगा। प्यारे दोस्तों, आप अपने वैवाहिक जीवन में विवादों को दूर रखें, किसी भी बातों को जरा सोच समझ कर बोले, क्योंकि हो सकता है कि आपकी कोई बातें आपके जीवन साथी को बुरी लग सकती हैं। तो इस दौरान आप यदि खाली हैं तो आप अपने जीवन साथी के कामों में भी हाथ बरवाल सकते हैं, या जो समय रहने वाला है वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से भी काफी अच्छा रहेगा। जी हां, आप अपने वैवाहिक जीवन को जिस भी से चाहते थे वैसा ही चलने वाला है, आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है। आपकी आय बढ़ने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपको अपने भाई व प्यारे दोस्तों, यह समय है, इनमें आप भविष्य के लिए कुछ खास योजना बना सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने की भी योजना बनाते हुए नजर आएंगे।
जो योजना आपके सफल होगी, लेकिन वहीं आपके ही घर के पुरुष सदस्य उन योजनाओं पर बाधा डालने की कोशिश भी कर सकते हैं। वहीं प्यारे दोस्तों, बात की जाए प्रेम जीवन में जी रहे जातकों की, तो आप अपने पार्टनर के साथ अपने भविष्य के सपने को सच होना चाहते हैं तो आप जरूर संजोए तनाव दूर करने के लिए आप एक दूसरे के साथ समय बिताएं, अच्छे से बात करें तो बेहतर होगा। आज का दिन बहुत ही शुभ और मंगलकारी रहने वाला है। इस समय देवी की कृपा आपके जीवन में प्रसन्नता और समृद्धि लाने वाली है। यह समय आपके लिए उन सभी क्षेत्रों में प्रगति का संकेत दे रहा है जो आपके दिल के करीब हैं। देवी के आशीर्वाद से आपके जीवन में ऐसे अद्भुत परिवर्तन होंगे जिन्हें आप शायद पहले सोच भी नहीं सकते थे। आज आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और आप जीवन के हर क्षेत्र में नई ऊर्जा और उत्साह महसूस करेंगे। आपके काम और व्यवसाय में भी देवी की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। यदि आप किसी नए कार्य की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो यह समय अत्यंत शुभ है। आज का दिन आपके लिए नए अवसरों और संभावनाओं से भरा हुआ है। व्यवसाय में आपको ऐसे अवसर मिलेंगे जिनसे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और धन का आगमन होगा। यदि आपने अपनी मेहनत से किसी प्रोजेक्ट में निवेश किया है तो आज उसका फल मिलने की पूरी संभावना है। देवी की कृपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे और आपको अपने प्रयासों का पूरा पूरा फल मिलेगा। पारिवारिक जीवन में भी आज का दिन बेहद सुखद रहेगा। परिवार में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा और आप अपने प्रियजनों के साथ समय बिताने का आनंद उठा सकेंगे। देवी की कृपा से आपके पारिवारिक संबंध और भी मजबूत होंगे और घर में खुशियों का माहौल रहेगा। यदि परिवार में किसी प्रकार की अनबन चल रही थी तो आज उसका समाधान हो सकता है। देवी की उपासना से परिवार में प्रेम और समर्पण की भावना बढ़ेगी और आपसी संबंधों में मिठास आएगी। आपकी लव लाइफ में भी आज देवी का विशेष आशीर्वाद रहेगा। जो लोग अपने जीवन साथी की तलाश में हैं, उनके लिए आज का दिन विशेष है। प्रेम के मामले में आज आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। जिन लोगों का पहले से ही रिश्ता है, उनके संबंधों में भी आज गहराई आएगी और आप एक दूसरे को और भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। प्रेम और समर्पण की भावना से भरा हुआ यह दिन आपको और आपके प्रियजन को एक नई ऊंचाई पर ले जाएगा। देवी की कृपा से आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन हो रहे हैं और इन परिवर्तनों को स्वीकार करने के लिए आपको खुद को तैयार करना होगा। यह समय अपने भीतर की शक्ति को पहचानने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ने का है।
देवी के आशीर्वाद से आप सभी बाधाओं को पार करते हुए अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। यदि आप इस समय अपने जीवन में किसी भी प्रकार की असमंजस या चिंता महसूस कर रहे हैं तो देवी की उपासना करें और उनसे मार्गदर्शन की प्रार्थना करें। आपके जीवन में इस समय देवी की शक्ति का प्रभाव बढ़ रहा है और यह आपकी आंतरिक शक्ति और विश्वास को मजबूत करेगा। जब देवी प्रसन्न होती हैं तो जीवन के सभी क्षेत्रों में उन्नति होती है। आज का दिन आपकी इच्छाओं और सपनों को पूरा करने का है। आपको अपने प्रयासों में कोई कमी नहीं रखनी चाहिए और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए पूरी मेहनत और समर्पण के साथ आगे बढ़ना चाहिए। यदि आपको लगता है कि आपके जीवन में कोई समस्या है या आप किसी भी क्षेत्र में संघर्ष कर रहे हैं तो देवी की शरण में जाएं। उनकी कृपा से आपकी सभी समस्याएं दूर होंगी और आपको सही मार्ग मिलेगा। देवी की उपासना से आपके मन को शांति मिलेगी और आप अपने जीवन के सभी पहलुओं में संतुलन बना पाएंगे। आज का दिन आपकी जिंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आ सकता है। यह समय आपको अपने भविष्य के लिए सही निर्णय लेने का है। देवी की कृपा से आपको अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनने का मौका मिलेगा, जो आपको सही दिशा में मार्गदर्शन करेगी। देवी की उपासना करते हुए अपनी समस्याओं को उनके चरणों में समर्पित करें और देखिए कैसे आपके जीवन में चमत्कारी परिवर्तन होते हैं। आपके जीवन में देवी की कृपा से जो भी बदलाव आ रहे हैं उन्हें स्वीकार करें और अपनी आंतरिक शक्ति पर विश्वास रखें। देवी का आशीर्वाद आपके जीवन को नए आयामों पर ले जाने वाला है। आज का दिन आपके लिए अनेक खुशियों और समृद्धि से भरा हुआ है। इसे पूरे उत्साह और विश्वास के साथ जिएं और देवी की कृपा का लाभ उठाएं। यदि आपको हमारा यह संदेश पसंद आया है तो कृपया वीडियो को लाइक करें। देवी की कृपा से आज आप जिन भी कार्यों को हाथ में लेंगे उनमें आपको सफलता प्राप्त होगी। यह समय आपके लिए नए अवसरों और संभावनाओं से भरा हुआ है। आपको यह ध्यान रखना होगा कि जब देवी प्रसन्न होती हैं तो वह अपने भक्तों को नई दिशाओं में आगे बढ़ने का साहस देती हैं। इस समय आपको अपने अंदर छिपी प्रतिभाओं को पहचानने का प्रयास करना चाहिए। देवी की शक्ति आपके भीतर समाई हुई है और इस शक्ति को पहचान कर आप अपने जीवन में बड़ी उन्नति कर सकते हैं। इस समय आपके मन में जो भी संदेह या असमंजस हो उसे देवी के चरणों में समर्पित करें। उनके आशीर्वाद से आपको हर समस्या का समाधान मिलेगा। यदि आप किसी नई योजना पर काम करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन अत्यंत शुभ है। देवी की कृपा से आपकी योजनाएं सफल होंगी और आपको अपने प्रयासों का पूर्ण फल मिलेगा। यह समय आपके लिए अपने सपनों को साकार करने का है और देवी का आशीर्वाद आपको इस दिशा में सहायता प्रदान करेगा। पारिवारिक जीवन में आज प्रेम और सामंजस्य का माहौल रहेगा।
परिवार के सदस्यों के साथ आपका रिश्ता और भी मधुर बनेगा। यदि आप अपने परिवार के साथ किसी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आज उसका समाधान मिल सकता है। देवी की उपासना से आपके परिवार में शांति और सौहार्द का वातावरण बनेगा और आपसी संबंधों में मिठास आएगी। यह समय अपने प्रियजनों के साथ बिताने और उनके साथ अपने विचारों और भावनाओं को साझा करने का है। देवी की कृपा से परिवार में एक नई ऊर्जा का संचार होगा। प्रेम जीवन में भी आज देवी का विशेष आशीर्वाद बना रहेगा। यदि आप अपने साथी के साथ किसी भी प्रकार की अनबन का सामना कर रहे हैं तो आज उसे दूर करने का प्रयास करें। देवी की कृपा से आपके रिश्ते में एक नई समझ और मिठास आएगी। आज अपने साथी के साथ अपने मन की बात साझा करें और देखिए कैसे आपका रिश्ता और भी मजबूत बनता है। प्रेम जीवन में आज का दिन आपके लिए नई संभावनाओं का संकेत दे रहा है और देवी की कृपा से आपका रिश्ता नई ऊंचाइयों को छुएगा। आज आपको अपने स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। देवी की कृपा से आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, लेकिन इसके लिए आपको स्वयं भी अपनी देखभाल करनी होगी। अपने खान पान और दिनचर्या पर विशेष ध्यान दें। यदि आप किसी स्वास्थ्य समस्या से जूझ रहे हैं तो देवी की उपासना करें और उनसे मार्गदर्शन की प्रार्थना करें। उनकी कृपा से आपकी सभी स्वास्थ्य समस्याएं दूर होंगी और आप नई ऊर्जा और उत्साह के साथ अपने कार्यों में संलग्न हो सकेंगे। आज का दिन आपके लिए आंतरिक शक्ति को पहचानने और उसे जागृत करने का है। देवी की उपासना से आपको अपने भीतर की शक्ति का एहसास होगा और आप अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करेंगे। इस समय आपको अपने प्रयासों में कोई कमी नहीं रखनी चाहिए। देवी का आशीर्वाद आपके साथ है और उनकी कृपा से आप हर बाधा को पार करते हुए अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार की चिंता या भय महसूस हो रहा है तो देवी के चरणों में शरण लें। उनकी उपासना से आपके मन को शांति और संतोष मिलेगा और आप अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए तैयार रहेंगे। देवी की कृपा से आपके जीवन में जो भी परिवर्तन आ रहे हैं उन्हें खुले दिल से स्वीकार करें और अपने भीतर की शक्ति पर विश्वास रखें। देवी का आशीर्वाद आपको हर कदम पर सफलता की ओर ले जाएगा। यह समय आपके लिए अपनी क्षमता को पहचानने और उसे पूरी तरह से उपयोग करने का है। देवी की कृपा से आपके जीवन में आने वाले सभी बदलाव आपके लिए कल्याणकारी होंगे। यह समय आपके लिए अपने जीवन के हर क्षेत्र में सफलता और समृद्धि प्राप्त करने का है। आज देवी की विशेष कृपा से आपके जीवन में पांच महत्वपूर्ण सपने सच होने वाले हैं। ये वो सपने हैं जिन्हें आपने लंबे समय से संजोए रखा है और देवी की आशीर्वाद से अब वे साकार होने वाले हैं। जब देवी प्रसन्न होती हैं तो वे अपने भक्तों को अपार सुख और समृद्धि का वरदान देती हैं।
आइए जानते हैं कि ये पांच सपने कौन-कौन से हैं जो आपके जीवन में साकार होने जा रहे हैं। पहला सपना, नौकरी में उन्नति। जो लोग अपनी नौकरी में तरक्की की प्रतीक्षा कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ही शुभ है। देवी की कृपा से आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। अगर आप लंबे समय से प्रमोशन या वेतन वृद्धि की प्रतीक्षा कर रहे थे तो अब वो समय आ चुका है। देवी की आशीर्वाद से आपको अपने वरिष्ठ अधिकारियों से मान्यता प्राप्त होगी और आपकी मेहनत की सराहना की जाएगी। आपके कार्य क्षेत्र में नए अवसर आएंगे, जिससे आपकी पेशेवर जिंदगी में सकारात्मक बदलाव आएगा। यह समय अपने काम को और भी अधिक समर्पण और उत्साह के साथ करने का है, क्योंकि देवी की कृपा से अब आपकी मेहनत रंग लाने वाली है। दूसरा सपना, संतान प्राप्ति। जिन माता-पिता का सपना है कि उनके जीवन में नन्हे कदमों की आहट सुनाई दे, उनके लिए देवी का आशीर्वाद विशेष रूप से फलदायी रहेगा। देवी की कृपा से जिन परिवारों में संतान सुख की प्रतीक्षा हो रही थी, वहां अब खुशियों का आगमन होने वाला है। यह समय आपके जीवन में एक नई रोशनी लेकर आएगा और आपके परिवार को पूर्णता प्रदान करेगा। यदि आप लंबे समय से इस पल का इंतजार कर रहे थे तो अब आपका इंतजार समाप्त होता दिखाई दे रहा है। देवी की कृपा से आपके जीवन में संतान सुख की प्राप्ति होगी और इससे आपके जीवन में अपार खुशियां आएंगी। तीसरा सपना, नया घर। अपने खुद के घर का सपना हर व्यक्ति देखता है और देवी की कृपा से अब वह सपना साकार होने जा रहा है। यदि आप लंबे समय से अपने नए घर की योजना बना रहे थे तो अब आपको इसमें सफलता मिलने वाली है। देवी का आशीर्वाद आपके साथ है, जिससे आपके घर की तलाश पूरी होगी। हो सकता है कि आप अपने नए घर में प्रवेश करने का शुभ समय भी प्राप्त करें। यह घर केवल एक स्थान नहीं, बल्कि आपके सपनों और आपके परिवार के खुशियों का केंद्र बनेगा। देवी की कृपा से यह घर आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लाएगा। चौथा सपना, गाड़ी की प्राप्ति। जो लोग अपनी खुद की गाड़ी का सपना देख रहे थे, उनके लिए यह समय बेहद शुभ है। देवी की कृपा से अब वह सपना साकार होने वाला है। चाहे वह नई कार हो या बाइक, आपको वह वाहन प्राप्त होगा जिसकी आपको आवश्यकता है। यह गाड़ी आपके जीवन को और भी सहज बनाएगी और आपको नई ऊंचाइयों पर ले जाएगी। देवी का आशीर्वाद आपके साथ है, जिससे आपकी यात्रा भी सुखद और सुरक्षित रहेगी। यह गाड़ी केवल एक साधन नहीं होगी, बल्कि आपके जीवन के नए सफर का प्रतीक होगी, जिससे आप अपनी मंजिल की ओर अग्रसर होंगे। पांचवां सपना, प्रेम में सफलता।
प्यार हर इंसान के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है और देवी की कृपा से आपके प्रेम जीवन में भी खुशियों की बहार आने वाली है। यदि आप अपने जीवन साथी की तलाश में थे या अपने रिश्ते में किसी भी प्रकार की समस्याओं का सामना कर रहे थे तो अब वह समय समाप्त होने वाला है। देवी की कृपा से आपके प्रेम जीवन में एक नई शुरुआत होगी। आप अपने साथी के साथ अपने रिश्ते में नई गहराई महसूस करेंगे और आपका प्यार और भी प्रगाढ़ होगा। यदि आप सिंगल हैं तो हो सकता है कि आज आपके जीवन में कोई विशेष व्यक्ति प्रवेश करे जिससे आपका जीवन प्रेम और रोमांस से भर जाएगा। ये पांच सपने देवी की कृपा से अब आपके जीवन में साकार होने वाले हैं। जब देवी प्रसन्न होती हैं तो वे अपने भक्तों को उन सभी खुशियों से नवाजती हैं जिनकी वे इच्छा करते हैं। इन सभी सपनों के साकार होने के पीछे देवी का आशीर्वाद है जो आपको नए जीवन की ओर ले जा रहा है। यदि आपको हमारा यह संदेश पसंद आया है तो कृपया वीडियो को लाइक करें। जब देवी प्रसन्न होती हैं तो उनके भक्तों को जीवन के सभी कष्टों और समस्याओं से मुक्ति मिलती है। देवी की कृपा से न केवल घर में सुख, शांति और समृद्धि का आगमन होता है, बल्कि दुश्मनों की बुरी नजर और तांत्रिक क्रियाओं से भी सुरक्षा प्राप्त होती है। ऐसे कई सरल और सहज उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप देवी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और अपने जीवन को नकारात्मक शक्तियों से बचा सकते हैं। इन उपायों को करने के लिए आपको कोई खर्च करने की आवश्यकता नहीं है, केवल श्रद्धा और विश्वास के साथ इन्हें अपनाना है। प्रातःकाल देवी की उपासना करना अत्यंत लाभकारी होता है। सुबह उठते ही अपने घर के मंदिर में देवी का स्मरण करें और उन्हें प्रणाम करें। देवी को सफेद फूल अर्पित करें और दीप जलाएं। सफेद रंग की चीजें जैसे सफेद फूल, चावल या कपूर देवी को अत्यंत प्रिय होते हैं। उपयोग उनकी पूजा में करने से देवी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। जब भी देवी की आराधना करें, मन में यह संकल्प करें कि देवी की कृपा से आपका घर दुश्मनों की बुरी नजर से सुरक्षित रहेगा। घर में नियमित रूप से गंगा जल का छिड़काव करना भी एक प्रभावी उपाय है। गंगा जल को शुद्ध और पवित्र माना जाता है और यह नकारात्मक शक्तियों को दूर भगाता है। प्रत्येक पूर्णिमा या अमावस्या को घर में गंगा जल का छिड़काव करें। इससे घर का वातावरण पवित्र होता है और देवी का आशीर्वाद बना रहता है। गंगा जल का छिड़काव करते समय मन में देवी का ध्यान करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके घर को हर प्रकार की बुरी नजर और तांत्रिक क्रियाओं से बचाएं। देवी की प्रसन्नता के लिए तुलसी के पौधे की नियमित पूजा करना भी अत्यंत लाभकारी होता है। तुलसी का पौधा नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करने की क्षमता रखता है। घर के आंगन में तुलसी का पौधा लगाएं और प्रतिदिन उसकी पूजा करें।
सुबह सुबह तुलसी में जल अर्पित करें और कपूर जलाकर उसकी आरती करें। इससे न केवल घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, बल्कि देवी की कृपा से दुश्मनों की बुरी नजर भी दूर रहती है। घर के मुख्य द्वार पर हल्दी और कुमकुम से स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं। स्वस्तिक का चिन्ह शुभता और समृद्धि का प्रतीक होता है। यह नकारात्मक ऊर्जा को घर में प्रवेश करने से रोकता है और घर में देवी की कृपा का वास होता है। जब भी आप स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं, मन में देवी का स्मरण करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके घर को सभी प्रकार की बुरी शक्तियों से सुरक्षित रखें। काले तिल का उपयोग भी तांत्रिक क्रियाओं और बुरी नजर से बचाव के लिए किया जा सकता है। मंगलवार या शनिवार के दिन एक मुट्ठी काले तिल लेकर घर के चारों कोनों में छिड़क दें। इसके बाद इन्हें किसी जलाशय में बहा दें। इससे घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और देवी की कृपा से दुश्मनों का प्रभाव भी कम हो जाता है। रात को सोने से पहले घर के सभी कोनों में कपूर जलाना भी एक प्रभावी उपाय है। कपूर का धुआं नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करता है और घर में शांति और सकारात्मकता का वातावरण बनाता है। जब भी कपूर जलाएं, मन में देवी का ध्यान करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके घर को सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों से सुरक्षित रखें। इसके अलावा घर के मुख्य द्वार पर हल्दी और कुमकुम का लेप लगाएं। इसे विशेष रूप से पूर्णिमा के दिन करें। हल्दी और कुमकुम देवी को अत्यंत प्रिय हैं और इनका उपयोग मुख्य द्वार पर करने से घर में देवी का वास होता है। यह उपाय घर को नकारात्मक ऊर्जा से बचाता है और देवी की कृपा से घर में सुख समृद्धि आती है। सुबह और शाम को घर में शंख और घंटी बजाना भी अत्यंत शुभ होता है। शंख की ध्वनि से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और घर का वातावरण पवित्र होता है। घंटी बजाने से देवी प्रसन्न होती हैं और घर में उनकी कृपा बनी रहती है। जब भी आप शंख और घंटी बजाएं, मन में देवी का स्मरण करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके घर को सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों से बचाएं। घर में पीले वस्त्र पहनकर देवी की पूजा करना भी अत्यंत लाभकारी होता है। पीला रंग देवी को प्रिय होता है और इसे पहनकर पूजा करने से देवी की कृपा शीघ्र प्राप्त होती है। जब भी आप पूजा करें, अपने मन को शांत रखें और पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ देवी की आराधना करें। घर के मुख्य द्वार पर नींबू और हरी मिर्च का तोरण लगाना भी एक प्रभावी उपाय है। यह उपाय नकारात्मक ऊर्जा और बुरी नजर को घर में प्रवेश करने से रोकता है।
प्रत्येक शनिवार को मुख्य द्वार पर एक नया तोरण लगाएं। इससे घर में देवी की कृपा बनी रहती है और नकारात्मक शक्तियां दूर रहती हैं। इन सभी उपायों को श्रद्धा और विश्वास के साथ अपनाएं। देवी की कृपा से आपका घर हर प्रकार की बुरी नजर और तांत्रिक क्रियाओं से सुरक्षित रहेगा। जीवन में शांति, सुख और समृद्धि का वास होगा और दुश्मनों का कोई भी प्रयास आपको हानि नहीं पहुंचा पाएगा। यदि आपको हमारा यह संदेश पसंद आया है तो कृपया वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ साझा करें। देवी की कृपा आप सभी पर बनी रहे और आपके जीवन में सुख समृद्धि का आगमन हो। तो दोस्तों, उम्मीद है आज का यह जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो को एक लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो, मंगलमय हो।